Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं बताऊंगी केले खाने के फ़ायदे के बारे में कि केले का सेवन करने से क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ होता है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अगर जो वीडियो से हेल्प होता है, आप सभी के लिए हेल्पफुल होती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई न्यू जानकारियों की वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगा। केले में आयरन और फोलेट की मात्रा अधिक होती है, जिसके कारण यह एनीमिया को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। केले में एंटीऑक्सीडेंट, ल्यूटिन, विटामिन ए और कैरोटीनॉइड से भरपूर होता है, जो आँखों की रोशनी में सुधार में मदद कर सकते हैं। हृदय स्वास्थ्य के लिए भी केला खाने के फ़ायदे देखे गए हैं। केले में पोटेशियम की अच्छी मात्रा होती है, जो रक्तचाप को सामान्य रखने में मदद करती है। हृदय संबंधी कार्यों को सही तरीके से करने में मदद कर सकता है। यही नहीं, केले में विटामिन बी सिक्स भी होता है, जिसे हृदय स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी माना जाता है। केले खाने के फ़ायदे में उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करना भी शामिल है। केले में भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है। यह पोटेशियम रक्त वाहिकाओं को दीवार के दीवारों को आराम पहुंचाकर रक्तचाप को कम करने का काम कर सकता है। पाचन स्वास्थ्य के लिए भी केले के फायदे बहुत हैं। दरअसल केले में मौजूद फाइबर पाचन तंत्र को ठीक रख सकता है, साथ ही फाइबर भोजन सही तरीके से पचाता है। इसके अलावा कब्ज जैसी पेट संबंधी समस्याएं भी निजात दिलाने में फाइबर को हेल्पफुल माना जाता है। यही नहीं, केले में रेसिडेंट स्टार्च होता है, जिसे पेट के लिए अच्छा माना गया है। मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए भी केले के फायदे होते हैं। विटामिन बी सिक्स की कमी से वयस्कों की मस्तिष्क कार्यप्रणाली कमज़ोर हो जाती है। यह विटामिन बी सिक्स केले में होता है। इसके अलावा केला मैग्नीशियम से भी समृद्ध होता है, जो नर्व फंक्शन को बेहतर कर सकता है। यह शरीर और मस्तिष्क के बीच संदेश भेजते हैं और समझते हैं। ऐसे में मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए केले को फ़ायदेमंद कहा जा सकता है। हड्डियों के लिए केला खाने के फ़ायदे देखे जा सकते हैं। यह कैल्शियम से समृद्ध होता है और हड्डियों के विकास और मजबूती में कैल्शियम की अहम भूमिका होती है। साथ ही हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए केले में मौजूद मैग्नीशियम भी जरूरी होता है। मैग्नीशियम हड्डियों के विकास और शरीर में कैल्शियम के प्रवाह से मदद करता है। मधुमेह के लिए भी केले के गुण देखे गए हैं।
केले को मधुमेह के इलाज के लिए ट्रेडिशनल मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही बनाना स्टेम और इसके फूल की भी मधुमेह की स्थिति में राहत पहुँचा सकता है। इसके अलावा केले में पोटेशियम भी पाया जाता है। यह पोटेशियम मधुमेह के इलाज और बचाव में सहायक भूमिका निभाता है। डायरिया होने पर केले के औषधीय गुण मददगार साबित हो सकते हैं। यह फाइबर बाउल मूवमेंट को नियंत्रित कर डायरिया से निजात दिलाने का काम कर सकता है। अगर हैंगओवर से परेशान हैं तो केले का सेवन कर सकते हैं। अल्कोहल की अधिक मात्रा के कारण शरीर में पोटेशियम, मैग्नीशियम और सोडियम जैसे मिनरल्स असंतुलित हो जाते हैं और तरल पदार्थ का स्तर बिगड़ जाता है। वहीं केले में पोटेशियम और मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा होती है। साथ ही इसमें हल्का सोडियम भी होता है। इसी वजह से केले को हैंगओवर के लिए अच्छा माना जाता है। अगर कोई हैंगओवर से परेशान है तो शहद के साथ बनाना मिल्क का सेवन कर सकते हैं। केला पेट और शरीर को शांत करने में मदद कर सकता है। साथ ही यह गैस्ट्रोलाइनल सिस्टम को स्थिर करने और ब्लड शुगर स्तर को बेहतर कर, करके व्यक्ति को ऊर्जा देता है। एनीमिया एक घातक बीमारी है जो शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की कमी से होता है। लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में फोलेट महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके लिए फोलेट की कमी से भी एनीमिया का कारण बनती है। इस परेशानी में केले के फायदे हो सकते हैं। दरअसल केला में फोलेट की अच्छी मात्रा होती है जो लाल रक्त कोशिकाओं को बढ़ाता है। इससे एनीमिया की स्थिति में कुछ हद तक सुधार हो सकता है। इसी वजह से एनीमिया से बचने के लिए आहार में केले को शामिल करना फ़ायदेमंद माना जाता है। तनाव से छुटकारा पाने के लिए भी केला के गुण मदद कर सकते हैं। केले में विटामिन बी होता है और विटामिन बी तनाव को कम करने में अहम भूमिका निभाता है। शरीर में ऊर्जा के प्रवाह को बढ़ाने के लिए खाली पेट केला खाने के फायदे देखे जा सकते हैं। यह व्यायाम के दौरान भी शरीर में जरूरी ऊर्जा को बनाए रखने में मदद कर सकता है। केला का सेवन करते हैं तो शरीर को पर्याप्त ऊर्जा मिलने पर शारीरिक और मानसिक थकान से भी राहत मिल सकती है।
आँखों के लिए केले के औषधीय गुण के लाभ आँखों के लिए भी होते हैं। केला अन्य ज़रूरी पोषक तत्वों के अलावा कैरोटीनाइड से समृद्ध होता है, जो विटामिन ए का ही एक प्रकार है। विटामिन ए आँखों के रेटिना में पिगमेंटेशन को बढ़ा सकता है।
तो I hope कि आप सभी को केले के बारे में दी हुई जानकारी अच्छी लगेगी और आप सभी भी ज़रूर फॉलो करेंगे।